आइए आज बात करते हैं उत्तर प्रदेश के कन्नौज शहर की। राजनीति से हटकर बात करते हैं कन्नौज के इत्र उद्योग की। आपको बता दें, इत्र को रखने के लिए यहाँ इत्रदान भी बनाए जाते हैं। ये इत्रदान की प्रथा सालों पुरानी है और कभी इस कला को पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने भी पुरस्कृत किया था। लेकिन इत्रदान की ये कला अब समस्याओं से घिरी हुई लगभग खत्म होने की कगार पर आ गई है। कन्नौज पूरी दुनिया में इत्र के व्यापार के लिए मशहूर है। इत्र व्यापार से ही जुड़ा है इत्रदान का व्यापार। लेकिन आज के समय के अनुसार इत्रदान की हस्तकला संसाधनों की कमी के कारण खत्म होने की कगार पर है। कारोबारी बताते हैं कि आज वो तमाम समस्याओं से जूझ रहे हैं, लेकिन उनकी सुनने वाला कोई नहीं है। आपको बताते चलें, इत्र नगरी कन्नौज अपने इत्र के व्यापार के लिए देश भर तो क्या विदेशों में भी मशहूर है। इत्र की खुशबू को चार चांद लगाने के साथ उसके बेहतर रखरखाव के लिए यहाँ पर इत्रदान भी बनाया जाता है। कन्नौज के ही कटरा मोहल्ले में करीब एक परिवार के 12-15 घरों में इत्रदान बनाने का काम किया जाता है। ये इत्रदान देखने में सुंदर और लुभावने होते हैं। इनकी नक्काशी कारीगर अपने हाथों से छेनी और हथौड़े के द्वारा ठोंक पीट कर बेहतर डिजाइन के साथ बनाते हैं। उसके साथ ही इसमें पीतल के तार से सजावट कर इसे चमकदार और खूबसूरत आकृतियों के साथ तैयार किया जाता है। अंदर के हिस्से में मखमल का कपड़ा और शीशा लगाकर इत्र की शीशियों के रखने का स्थान बनाया जाता है, जिसमें लोग इत्र की शीशियों को रखकर इस खूबसूरत इत्रदान को अपने इष्ट मित्रों को, रिश्तेदारों को भेंट यानी गिफ्ट देने के उपयोग में लाते हैं। हालांकि बदलते समय के साथ ये हस्तकला अब लुप्त होती जा रही है, क्योंकि अब हर काम मशीनों से किया जाने लगा है। इससे हस्तकला का कारोबार या तो अपना काम बंद करने जा रहा है, क्योंकि उसके व्यापार में लागत के साथ टाइम भी काफ़ी लगता है और मुनाफा बेहद कम मिलता है। जबकि आज का युग आधुनिक युग है, यहाँ कम समय में अधिक काम लिया जाता है और अधिक मुनाफा कमाने की चाहत होती है। यही वजह है कि हस्तकला की पहचान ये इत्रदान का काम अब धीरे धीरे ढलान की ओर अग्रसर है और लोग मशीनों से बने इत्रदान इस्तेमाल में ला रहे हैं। यही कारण है कि आज हस्त कारीगर अपनी इस कला को खोते जा रहे हैं और उसकी जगह मशीनें स्थान लेती जा रही हैं। इत्रदान के कारीगर अमरनाथ शर्मा की माने तो एक ज़माना वो था जब उनके पिता कैलाशनाथ शर्मा को हस्तकला की सुंदरता के लिए सम्मान मिला था। उन्होंने बताया कि ये इत्रदान का काम उनके यहाँ कई पीढ़ियों से होता आ रहा है और उनके बाबा दादा भी यही काम करते थे। उनके पिता कैलाशनाथ शर्मा को इत्रदान कला के लिए सन उन्नीस सौ इकहत्तर में तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने इत्रदान कला की खूबसूरती को देखकर सराहना की थी और दस हज़ार रुपये के नकद पुरस्कार के साथ सर्टिफिकेट भी दिया था। इतना ही नहीं, उन्होंने एक ऑटोमेटिक घड़ी भी उन्हें प्रदान की थी। लेकिन आज इस कारोबार को बदलते हालातों में मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि अब न तो इत्रदान बनाने के लिए इस्तेमाल में लाई जाने वाली लकड़ी ही आसानी से मिलती है और न ही इसकी नक्काशी को खूबसूरत बनाने वाला पीतल का तार ही। महंगाई के दौर में ये चीज़ें अब और महंगी भी होती जा रही हैं और आसानी से उपलब्ध भी नहीं हैं, जबकि लागत के अनुसार बिक्री भी नहीं हो पाती है।
और ये परेशानी कन्नौज में मौजूद इत्रदान के हर कारीगर की है, क्योंकि इत्रदान बनाने में सभी को लकड़ी और पीतल के तार की ज़रूरत पड़ती है। लागत के मुताबिक मुनाफा भी कम मिलता है। कारीगरों की माने तो केवल उनकी मजदूरी ही निकल पाती है, जबकि एक इत्रदान को बनाने में कम से कम दो से तीन दिन का समय लग जाता है।
कोई लाभ नहीं मिला है। अखिलेश ने एक आश्वासन दिया था जब उनकी सरकार थी, अयोध्या लखनऊ गए थे तो वो मीटिंग में उन्होंने कहा था कि अगर हमारे हमारी सरकार होती है तो बहत्तर जिलों की लोग आए थे कारीगर लोग, तो उन्होंने कहा था कि हम आपको एक हज़ार रुपये पर मंथ देंगे।
भाजपा सरकार में कोई आश्वासन?
कोई कोई लाभ नहीं मिला, किसी प्रकार का कोई लाभ नहीं।
Congress सरकार ने ही इंदिरा गांधी
हाँ, इंदिरा जी ने पिताजी को दस हज़ार रुपये का पुरस्कार और एक ओमेक्स घड़ी दी थी और राष्ट्रपति बीबी जी ने सर्टिफिकेट दिया था।
तो मार्जिन कम बचा है।
मार्जन रही ना रही ना, कला डूब रही है।
तो धीरे धीरे ये जो है विलुप्त हो।
हाँ, डूब रही है। इसको करने वाले को फिर लोग बच्चे अच्छे हमारे लकड़ी का काम सीखने लगे, लकड़ी मिल नहीं पाती है। ये समस्याएं हैं।
UPNews9 के लिए कन्नौज से ब्यूरो रिपोर्ट।